जय हिंद एंड हेलो गाइस, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel GyanDev host में। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं एनडीए यानी कि National Defence Academy Pune Group C online form 2023 mobile से कैसे फिल करना है इसके बारे में, जहां पर आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी दी जाएगी जिससे कि आप इस फॉर्म को घर बैठे अपने मोबाइल से फिल कर पाएंगे। एंड मैं आपको बता दूं कि इसमें अप्लाई करने के लिए किसी भी कैटेगरी कैंडिडेट के लिए कोई फीस नहीं है। तो अभी जो आप वीडियो में देख सकते हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट jobsgyan.in है, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। जैसे ही आप लिंक ओपन करेंगे आपके सामने इस रिक्रूटमेंट की जानकारी आ जाएगी, जहां पर आपको जानने को मिलेगा कि इसमें आपके दो सौ इक्यावन पद निकाले हैं जिसके फॉर्म आप लोग 20 जनवरी 2023 तक भर पाएंगे। फिर यहां पर दोस्तों आपको जानने को मिलेगा कि कौन सी पोस्ट पर कितनी वैकेंसी निकाली गई है। एंड यहाँ पर इसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसी जो निकाली है वो एमटीएस की पोस्ट पर निकाली है, जिस पर कि दसवीं पास की योग्यता मांगी है अप्लाई करने के लिए। तो आप ये सभी जानकारी यहाँ पर चेक करेंगे एंड चेक करने के बाद में आप यहाँ पर आएंगे और आप अप्लाई ऑनलाइन लिंक इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पर आकर के क्रिएट न्यू अकाउंट यहाँ पर क्लिक करना है एंड then आपके सामने इस तरह से इंस्ट्रक्शंस आएंगे। फिर आपको यहाँ पर आपका फर्स्ट नेम टेंथ के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग एंटर करना है एंड then middle name डालेंगे, अगर मिडिल नेम नहीं है तो आप खाली छोड़ देंगे। इसके बाद आपको आपका लास्ट नेम एंटर करना है। फिर आप यहाँ पर जो आपकी डीओबी है वो सिलेक्ट करेंगे। पहले आप यहाँ पर आपका बर्थ ईयर सेलेक्ट करेंगे एंड then यहाँ पर आपको बर्थ मंथ सेलेक्ट करना है इस प्रकार से, और फिर यहाँ से आपको आपका डे सेलेक्ट कर लेना है। फिर आता है आपका मोबाइल नंबर, आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है, अपनी ईमेल आईडी आपको यहाँ पर एंटर करनी है। ये जो नंबर और ईमेल आईडी आप यहाँ पर दे रहे हैं ये ईमेल आईडी और नंबर बिल्कुल सही होने चाहिए, क्योंकि अभी इन, इनके ऊपर ओटीपी जाएगा जो कि आपको आगे वेरीफाई करना है। फिर आप यहाँ पर एक पासवर्ड क्रिएट कर लेंगे अपनी चॉइस का, उस पासवर्ड को दोबारा डाल करके वेरीफाई करेंगे एंड जेंडर सेलेक्ट करेंगे कि मेल फीमेल या फिर ट्रांसजेंडर हो, जो भी है वो आप सेलेक्ट कर लीजिए। कैप्चा कोड फिल कीजिए और इन सभी जानकारी को चेक करने के बाद, क्योंकि बाद में एडिट का मौका नहीं मिलेगा, आप यहाँ पर रजिस्टर लॉगिन पर क्लिक करेंगे। रजिस्टर लॉगिन पर क्लिक करने के बाद में आपकी ईमेल आईडी और नंबर के ऊपर ओटीपी जाएंगे। आपको ऊपर की तरफ ईमेल आईडी वाला ओटीपी एंटर करना है और नीचे यहाँ पर आपको जो नंबर पर आपके ओटीपी आया है वो डालना है। ये जो मैंने ईमेल आईडी और यहाँ पर नंबर दिया है ये एक ऐसे ही डेमो के लिए नंबर है, कोई रियल नंबर या ईमेल आईडी नहीं है। तो यहाँ पर बेसिकली आप यहाँ पर ये ओटीपी फिल करने के बाद कैप्चा कोड फिल करेंगे और वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करेंगे। इसके बाद में आपका जो ओटीपी वेरिफिकेशन है वो हो जाएगा और आप यहाँ पर लॉगिन के पेज पर आ जाएंगे। अब जो आपकी लॉगिन नेम है इसमें आपको आपकी ईमेल आईडी एंटर करनी है जो कि अभी आपने रजिस्टर की है। फिर आपने जो पासवर्ड बनाया है वो पासवर्ड आप यहाँ पर डालेंगे, ये कैप्चा कोड फिल करेंगे एंड then login पर क्लिक करेंगे। अब गाइज मैं आपको बताने वाला हूं CRPF head constable ministerial and ASI stenographer books और प्रैक्टिस सेट्स के बारे में, जो कि एसके बुक्स द्वारा पब्लिश की गई है। एंड एसके बुक्स इंडिया का one of biggest book publication house है, इसलिए चीते की चाल, बाज की नजर और एसके बुक्स की काबिलियत भरी बुक्स के ऊपर कभी भी संदेह मत कीजिएगा। तो, तो चलिए अब मैं आपको जो इन बुक्स के पॉइंट है वो भी बता देता हूँ। ये बुक्स आप लोग इंग्लिश और हिंदी दोनों के अंदर परचेज कर सकते हैं, दोनों में अवेलेबल है। बुक बुक को बाई करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए है। एंड इसके अलावा जो इसमें आपको देखने को मिलेगा वो आप जान लीजिए। इसमें आपको नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार प्रैक्टिस के लिए मॉडल पेपर दिया गया है। सिलेक्टेड मैटर के साथ प्रैक्टिस हेतु आपको प्रश्नों का अपार संग्रह यानी कि काफ़ी सारा जो क्वेश्चन है वो देखने को मिलेगा। विगत वर्षों के प्रश्न पत्रों प्रश्नों के साथ में CRPF constable, head constable, ministerial and ASI दोनों के लिए ये आपकी बुक है। इसमें आपको काफ़ी कुछ इससे जुड़ा हुआ देखने को मिलेगा। एंड इनका जो प्रैक्टिस सेट्स है वो भी आता है। इसमें आपके 22 पेपर्स है जिसमें कि आपको काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा। इसमें आपके ऑब्जेक्टिव टाइप, डिस्क्रिप्टिव टाइप सभी तरह के क्वेश्चन होंगे। तो जाइए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको बुक को बाई करने का लिंक दिया है, जो आप बाई कर लीजिए। कोई सवाल डाउट हो तो पूछ लीजिएगा। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने इंस्ट्रक्शंस आएंगे। मैंने एक फॉर्म पहले ही फिल कर लिया है, इसलिए मेरे सामने यहाँ पर ऐसा इंटरफेस आ रहा है। बट आपको यहाँ पर ऐड न्यू एप्लीकेशन देखने को मिलेगा। आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद पोस्ट अप्लाइड फॉर, आप कौन सी पोस्ट पर अप्लाई करना चाहते हैं, आपको यहाँ पर आपकी जो पोस्ट इसमें निकाली गई है वो सभी पोस्ट देखने को मिल जाएगी। सबसे लास्ट में आपकी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी टेक्निकल अटेंडेंट की पोस्ट, एमटीएस की पोस्ट भी दी गई है। तो मैंने एमटीएस पर ऑलरेडी अप्लाई कर लिया है और मैं अभी यहाँ पर एलडीसी सेलेक्ट कर लेता हूँ। सभी पर अप्लाई करने का तरीका सेम है, बस उसकी क्वालिफिकेशन कम ज़्यादा होगी उस पोस्ट के एलिजिबिलिटी के अकॉर्डिंग। फिर आपसे पूछा है अप्लाइड कास्ट, यानी कि आपकी कास्ट कौन सी है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेनी है। S C, S T, O B C या फिर ईडब्ल्यूएस जो भी है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। किसी भी कैटेगरी के लिए कोई फीस नहीं है। फिर आती है कैटेगरी, तो अगर आपकी विकलांग और एक्स सर्विसमैन है तो आप सेलेक्ट कर लीजिए, नहीं तो आप नन ही रहने दीजिए। अब आपसे यहाँ पर जो आपकी ज़रूरी क्वालिफिकेशन है उस पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए वो जानकारी आपके सामने यहाँ पर दी गई है। फिर अदर रिलैक्सेशन यानी कि ये छूट मिलती है सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय को, अगर आप इसके अंतर्गत आते हैं तो आप सिलेक्ट कर लेंगे, नहीं तो आप नन ही रहने देंगे। एंड then आप I agree पर क्लिक करेंगे और फिर यहाँ से आप न्यू एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद में आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा जहाँ पर अब आपको कुछ इन्फॉर्मेशन आपकी फिल की हुई दिख रही है और कुछ इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर भरनी है। जैसे कि यहाँ पर आपको ईमेल आईडी, आपका जो आधार नंबर है वो देना है, अगर आप देना चाहते हैं, नहीं तो आप इसको खाली छोड़ सकते हैं। फिर आपका जो मैरिटल स्टेटस है वो आप देखेंगे कि सिंगल है या फिर मैरिड है, वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। आइडेंटिफिकेशन मार्क यानी कि आपकी बॉडी के ऊपर वो निशान जिससे आपके शरीर की पहचान होती है। अब ये मार्क कोई भी हो सकता है बट परमानेंट मार्क होना चाहिए। अगर कोई मार्क नहीं है तो आप यहाँ पर नो मार्क लिख देंगे। इसके साथ ही आप यहाँ पर जो आपका आपको बोला है कि name as per matriculation certificate, आपको यहाँ पर आपका नाम टेंथ के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग फिल करना होगा। आपका जो फादर फुल नेम है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है। आपकी मदर्स का नेम आपको देना है। रिलीजन आपका यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है जो भी आपका रिलीजन है। एंड इसके बाद में आप ये बाकी की जानकारी फिल करेंगे। फिर आपसे पूछा कि क्या आपने कभी अपना नाम चेंज किया है, अगर हाँ तो यस, नहीं तो आपको नो रहने देना है या फिर नो कर देना है।
स्टेट यूटी ऑफ ओरिजिन, आप कौन से स्टेट के निवासी है वो स्टेट आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेनी है। फिर आता है कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस यानी कि प्रेजेंट एड्रेस, तो जो भी आपका हाउस नंबर विलेज है वो आप यहाँ पर लिखेंगे, डिस्ट्रिक्ट आप यहाँ पर फिल कर देंगे, आपकी स्टेट यहाँ से आप सिलेक्ट कर लेंगे जो भी आपकी स्टेट है, और आपके पोस्ट ऑफिस का नाम आपको यहाँ पर देना है, पिन कोड आपका क्या है वो यहाँ पर आपको डाल देना है। अगर आपका परमानेंट और प्रेजेंट एड्रेस सेम है तो आप यहाँ पर सेम एज कोरस्पॉन्डेंस इसके ऊपर टिक करेंगे तो आपका ये एड्रेस ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आता है caste category and sub caste, तो आपकी यहाँ पर जो भी कास्ट कैटेगरी है, जैसे कि जो भी आपने आपकी कैटेगरी सेलेक्ट की है वो तो आपने सेलेक्ट कर लिया, इसके सामने आती है कास्ट, तो आपकी उस कैटेगरी में कौन सी कास्ट है उस कास्ट का नाम आपको खुद से यहाँ पर लिखना है। इसके बाद में आप यहाँ पर इसको सेव एंड नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देंगे। सेव एंड नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद में आपके सामने यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन आएगी वो आपकी यहाँ पर आएगी अदर डिटेल की। तो अदर डिटेल में बेसिकली यहाँ पर आपसे पूछा कि एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज, क्या आप किसी रोजगार कार्यालय के अंदर रजिस्टर्ड हो, अगर हाँ तो यस, नहीं तो आपको नो कर देना है। एंड then आप फिर से आप यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको education education and additional details इसके ऊपर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर क्वालिफिकेशन की इन्फॉर्मेशन देनी है। तो यहाँ पर दोस्तों आपसे अप्लाई करने के लिए जिस पोस्ट पर आप अप्लाई कर रहे हो जो जरूरी क्वालिफिकेशन है, अनिवार्य क्वालिफिकेशन है, वो यहाँ पर मांगी जाएगी। जैसे कि मैंने एलडीसी पोस्ट सेलेक्ट की है तो मेरे सामने ट्वेल्थ की इन्फॉर्मेशन फिल करने का सेक्शन आ रहा है। अगर आप एमटीएस पर अप्लाई कर रहे हैं तो आपके सामने यहाँ पर टेंथ का विकल्प आएगा, आपको उसमें भी सेम तरीके से जानकारी देनी है अगर आप एमटीएस पर अप्लाई कर रहे हैं, यानी कि आप यहाँ पर आपका जो टेंथ का रोल नंबर है वो एंटर करेंगे अगर आप एमटीएस की पोस्ट पर अप्लाई कर रहे हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर एलडीसी पर अप्लाई कर रहा हूँ तो मुझे यहाँ पर ट्वेल्थ की इन्फॉर्मेशन पहले देनी है, तो आप अपना रोल नंबर एंटर करें। फिर इसके बाद में आपने आपकी जो टेंथ ट्वेल्थ है वो कहाँ से की है, आपको उस स्कूल कॉलेज का नाम यहाँ पर एंटर करना है। तो जो भी है वो आप यहाँ पर लिख देंगे। इसको लिखने के बाद में यहाँ पर आता है सिलेक्ट के ऊपर क्लिक करके कि आपने किस स्टेट से किया है वो स्टेट आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेनी है। एंड then यहाँ पर आपने किस बोर्ड के द्वारा किया है वो बोर्ड आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। अगर आपका बोर्ड यहाँ पर है तो आप उसको सेलेक्ट कर लीजिए, नहीं तो आप यहाँ पर अदर के ऊपर भी क्लिक कर सकते हैं, यानी कि आप यहाँ पर अदर पर भी क्लिक कर सकते हैं और जो आपका स्टेट बोर्ड है वो भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर यहाँ पर आता है कि किस साल के अंदर आपने ये जो क्वालिफिकेशन है वो पास की है, वो भी आपको यहाँ पर इस तरह से सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में यहाँ पर आपके जो टोटल नंबर थे वो कितने थे वो आपको यहाँ पर एंटर करना है। एंड then उसमें से जो नंबर आपको प्राप्त हुए थे वो कितने थे वो आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। ये एंटर करने के बाद में यहाँ पर आपके सामने जो आपके मार्क्स है वो आ जाएंगे, यानी कि कितनी परसेंटेज है आपकी वो आ चुकी है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आपके यहाँ पर इंफॉर्मेशन आ जाएगी। एंड अगर आप ऐसी पोस्ट पर अप्लाई करें जिस पर कि अन्य क्वालिफिकेशन मांगी है तो आप उसकी जानकारी भी सेम तरीके से भर देंगे। अभी मैंने एलडीसी पर अप्लाई कर रहा हूं तो यहाँ पर ट्वेल्थ की इन्फॉर्मेशन दी, दी है। अगर आप एमटीएस पर अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको टेंथ की इन्फॉर्मेशन देनी होगी। इसके बाद में यहाँ पर आपके सामने नीचे जो ऑप्शन आएगा वो अन्य क्वालिफिकेशन को फिल करने का भी आएगा। जैसे कि यहाँ पर आता है मिससेलेनियस, तो अगर आपके पास कोई अन्य क्वालिफिकेशन है जो कि आप देना चाहते हैं तो आप यहाँ पर सेलेक्ट के ऊपर क्लिक करके जो अन्य क्वालिफिकेशन आपको देनी है, जैसे कि टेंथ, अगर आप एमटीएस पर अप्लाई कर रहे हैं तो फिर आप यहाँ पर ट्वेल्थ सेलेक्ट करेंगे। एंड अगर आप एलडीसी की पोस्ट पर अप्लाई कर रहे हैं तो आपने ऑलरेडी बारहवीं की इन्फॉर्मेशन तो दे दी है बट अभी दसवीं की बाकी है, तो आप यहाँ पर टेंथ सेलेक्ट कर लेंगे। ये सिलेक्ट करने के बाद में आप यहाँ पर सेम तरीके से ऐसे ही जानकारी भरेंगे जैसे कि अभी आपने ट्वेल्थ की भरी है। एंड अगर आप एमटीएस पर अप्लाई करें तो सिंपली यहाँ पर आगे आपको कोई जानकारी अगर नहीं देनी है, आपके पास कोई अन्य क्वालिफिकेशन नहीं है, तो आप यहाँ पर नीचे आएंगे और नीचे आकर के इन सभी जानकारी को चेक करके सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब गाइज आपके सामने अपलोड डॉक्यूमेंट का सेक्शन आ जाएगा, तो यहाँ पर आपको आपका फोटो और जो आपका साइन है वो अपलोड करना है। फोटो का साइज पचास के बी से कम और सिग्नेचर का साइज पच्चीस के बी से कम रहना चाहिए। फिर यहाँ पर जैसे कि आईडी कार्ड है वो आपको अपलोड करना है। एंड इसके बाद यहाँ पर आप टेंथ का सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे अगर आप टेंथ की क्वालिफिकेशन से अप्लाई कर रहे हैं। एंड अगर आप बारहवीं से कर रहे हैं तो आप ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे जिसका साइज कितना रहना चाहिए उसके बारे में आपको बताया है। तो इन सभी सर्टिफिकेट और इमेजेस को अपलोड करने के बाद आप यहाँ पर डिक्लेरेशन के ऊपर क्लिक करेंगे। इस जानकारी को सेव करने के बाद में डिक्लेरेशन के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको इनके ऊपर टिक करना है इस प्रकार से, जैसे कि आप देख सकते हैं। और टिक करने के बाद यहाँ पर आपको आपका पैलेस का नाम देना है कि कहाँ से आप इस फॉर्म को भर रहे हैं, ये कैप्चा कोड फिल करना है और प्रीव्यू एंड सबमिट पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने आपकी भरे गए फॉर्म का प्रीव्यू आएगा, आपको सभी को चेक करते हुए सबमिट पर क्लिक करना है। एंड जैसे सबमिट करेंगे आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा और आप यहाँ से इसका जो प्रिंट है वो ले पाएंगे और, और आप उसका स्टेटस भी यहाँ पर देख सकते हैं कि आपने किस वक्त में इस फॉर्म को भरा है और आप ऐप फॉर्म के ऊपर क्लिक करके इसका प्रिंट भी कर पाएंगे। तो इस प्रकार से गाइज आप लोग NDA Pune MTS group C यानी कि जो भी पोस्ट है इसके अंदर उन सभी का फॉर्म भर पाएंगे। I hope ये प्रोसेस आपको पसंद आया होगा। सो thanks for watching. जय हिंद।